C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की इतिहास की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत। हमारे अतीत ध्वनि पाठ्यपुस्तक में अब सुनते हैं अध्याय सात। शीर्षक है, Ashok Ek Anokha Samrat जिसने युद्ध का त्याग किया। अध्याय सात, Ashok Ek अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। रोशन के रुपए। जन्मदिन पर रोशन को दादाजी से कड़क नोट मिले। <laughs> उसने उन्हें अपने हाथ में दबा रखा था। उसे एक नया सीडी खरीदने का बहुत मन था, लेकिन साथ ही वह बिल्कुल नए कड़क नोटों को देखना और छूकर महसूस करना चाहती थी। तभी उसने पाया कि सभी नोटों में दाहिनी तरफ गांधी जी का मुस्कुराता चेहरा बना हुआ था और बाईं तरफ छोटे-छोटे शेर चित्रित थे। उसने सोचा, आखिर यहाँ शेर क्यों बने हुए हैं? एक बहुत बड़ा राज्य, एक samrajya. हम जिन शेरों के चित्र रुपयों पैसों पर देखते हैं, उनका एक लंबा इतिहास है। उन्हें पत्थरों को काटकर बनाया गया था और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया था। इस विषय में तुमने अध्याय छह में पढ़ा है। इतिहास के महानतम राजाओं में से एक अशोक के निर्देश पर इसके जैसे कई स्तंभों और पत्थरों पर अभिलेख उत्कीर्ण किए गए। इसके पहले कि हम यह जानें कि इन अभिलेखों में क्या लिखा है, यह समझने की कोशिश करें कि उनके राज्य को samrajya क्यों कहा जाता है। अशोक जिस samrajya पर शासन करते थे, उसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने लगभग 2300 साल पहले की थी। चाणक्य या कौटिल्य नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति ने चंद्रगुप्त की सहायता की थी। चाणक्य के कई विचार हमें अर्थशास्त्र नाम की किताब में मिलते हैं। इस पृष्ठ पर एक बॉक्स दिया गया है और इसमें वंश के बारे बताया गया है। इसमें इस प्रकार से लिखा है, जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंश का कहा जाता है। मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए, चंद्रगुप्त, उसका बेटा बिंदुसार और बिंदुसार का पुत्र अशोक। पृष्ठ संख्या अड़सठ। इससे पहले कि पाठ में चलें, इस पृष्ठ पर एक मानचित्र दिया गया है और इस मानचित्र में उन स्थानों का उल्लेख है जहां अशोक के शिलालेख मिले हैं। आइए इसके बारे जानें। जिन जगहों पर अशोक के शिलालेख मिले हैं उन्हें इस मानचित्र में लाल बिंदुओं से दिखाया गया है। ये सारे इलाके samrajya के भीतर थे। उन देशों के नाम बताओ जहां अशोक के अभिलेख मिले हैं। हाँ, ये भी बताओ भारत के कौन से राज्य मौर्य samrajya से बाहर थे।
हाँ, तो अब पाठ में चलें। साम्राज्य में बहुत से नगर थे। मानचित्र में उन्हें काले बिंदुओं से दिखाया गया है। इनमें साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला जैसे नगर प्रमुख थे। तक्षशिला उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था। दूसरी तरफ़ उज्जैन उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत जाने वाले रास्ते में पड़ता था। शायद नगरों में व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार रहा करते थे। साम्राज्य के बहुत बड़े क्षेत्रों में किसानों और पशुपालकों के गाँव बसे हुए थे। मध्य भारत जैसे इलाकों में ज़्यादातर हिस्सा जंगलों से भरा हुआ था। वहाँ पर लोग फल फूल का संग्रहण और जानवरों का शिकार करके जीविका चलाते थे। साम्राज्य के अलग-अलग इलाकों में लोग भिन्न-भिन्न भाषाएँ बोलते थे। पृष्ठ संख्या उनहत्तर। वे लोग शायद अलग-अलग प्रकार का भोजन करते थे और यहाँ तक कि अलग-अलग किस्म की पोशाक भी पहनते थे। एक प्रश्न यहाँ पर है, राज्य साम्राज्य से कैसे भिन्न है? सबसे पहली बात, चूँकि साम्राज्य राज्यों से बड़े होते हैं और उनकी रक्षा के लिए बड़ी सेनाओं की ज़रूरत होती है, इसीलिए सम्राटों को राजाओं की तुलना में ज़्यादा संसाधनों की ज़रूरत होती है। दूसरी बात, इसी कारण उन्हें बड़ी संख्या में कर इकट्ठा करने वाले अधिकारियों की ज़रूरत होती है। साम्राज्य का प्रशासन, चूँकि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था, इसलिए अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग ढंग से शासन किया जाता था। पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। इसका मतलब यह हुआ कि इस इलाके के गाँवों और शहरों के किसानों, पशुपालकों, शिल्पकारों और व्यापारियों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था। जो राजा के आदेशों का उल्लंघन करते थे, अधिकारी उनको सजा भी देते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। sandeshavaahak एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे और राजा के जासूस अधिकारियों के कार्यकलाप पर नज़र रखते थे। इन सब के ऊपर सम्राट था जो राज परिवार एवं वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था। मौर्य साम्राज्य के भीतर कई छोटे क्षेत्र या praant थे। इन पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था। कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों पर नियंत्रण रखा जाता था और अक्सर राजकुमारों को वहाँ का राज्यपाल या गवर्नर बनाकर भेजा जाता था। लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानीय परंपराओं और नियमों को ही माना जाता था। प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे। इनके इलाकों में मौर्य शासक सिर्फ़ मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे, जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे।
पृष्ठ संख्या सत्तर। यहाँ से उन्हें जो भी संसाधन, कर और भेंट के रूप में मिलते थे, उसे इकट्ठा किया जाता था। उदाहरण के लिए, अर्थशास्त्र में यह लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। संभव है कि संसाधन नजराने के रूप में इकट्ठे किए जाते थे। इस पृष्ठ पर दो बॉक्स बने हुए हैं। पहला बॉक्स नजराने का वर्णन करता है। नजराना, जहाँ कर नियमित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे, वहीं नजराना अनियमित रूप से जब भी संभव हो इकट्ठा किया जाता था। ऐसे नजराने विविध पदार्थों के रूप में प्रायः ऐसे लोगों से लिए जाते थे जो स्वेच्छा से इसे देते थे। आइए अब दूसरे बॉक्स में चलें और यहाँ राजधानी में सम्राट की स्थिति का वर्णन है। इसका शीर्षक है, राजधानी में सम्राट। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। मेगस्थनीज ने जो कुछ देखा उसका विवरण दिया। यहाँ हम उसके विवरण का एक अंश दे रहे हैं। मेगस्थनीज का विवरण। मेगस्थनीज कुछ इस प्रकार से लिखता है। सम्राट का जनता के सामने आने के अवसरों पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता है। उन्हें एक सोने की पालकी में ले जाया जाता है। उनके अंगरक्षक सोने और चांदी से अलंकृत हाथियों पर सवार रहते हैं। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते हैं। इन पेड़ों पर प्रशिक्षित तोतों का एक झुंड रहता है, जो सम्राट के सिर के चारों तरफ़ चक्कर लगाता रहता है। राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते हैं। वे हमेशा इस बात से डरे रहते हैं कि कहीं कोई उनकी हत्या करने की कोशिश ना करे। उनके खाना खाने से पहले खास नौकर उस खाने को चखते हैं। वे लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते थे। और पाटलिपुत्र, जो आज का आधुनिक पटना है, उसके बारे मेगास्थनीज ने कुछ इस प्रकार से लिखा है। आइए वर्णन को सुने। पटना के बारे में, यह एक विशाल और खूबसूरत नगर है। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा है, जिसमें 570 बुर्ज और चौसठ द्वार हैं। दो और तीन मंजिल वाले घर लकड़ी और कच्ची ईंटों से बने हैं। राजा का महल भी काठ से बना है, जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया है। यह चारों तरफ़ से उद्यानों और चिड़ियों के लिए बने बसेरों से घिरा है। कुछ तुम्हारे सोचने के लिए। जरा सोचो और बताओ, राजा द्वारा खाना खाने से पहले खास नौकर उस खाने को क्यों चखते थे? एक बात और, पाटलिपुत्र मोहनजोदड़ो से किस तरह भिन्न था?
संकेत, अध्याय तीन देखो। पृष्ठ संख्या इकहत्तर। आइए पाठ में चलें। पिछले पाठ से सिलसिलेवार आगे। और अंत में जंगल वाले इलाके आते थे। वहाँ रहने वाले लोग काफ़ी हद तक स्वतंत्र थे। उनसे यह उम्मीद की जाती थी कि वे मौर्य पदाधिकारियों को हाथी, लकड़ी, मधु और मोम जैसी चीज़ें लाकर दें। Ashok Ek अनोखा सम्राट। अशोक मौर्य वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक थे। वह ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुँचाने की कोशिश की। अशोक के ज़्यादातर अभिलेख प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में हैं। और इसी पृष्ठ पर और एक बॉक्स जिसमें अशोक के शिलालेख के विषय में बताया गया है, उस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है। आइए शिलालेख में कलिंग के युद्ध का वर्णन सुने। अपने एक अभिलेख में अशोक ने यह बात कही, राजा बनने के आठ साल बाद मैंने कलिंग विजय की। लगभग डेढ़ लाख लोग बंदी बना लिए गए। एक लाख से भी ज़्यादा लोग मारे गए। इससे मुझे अपार दुख हुआ। क्यों? जब किसी स्वतंत्र देश को जीता जाता है तो लाखों लोग मारे जाते हैं, बहुत सारे बंदी बनाए जाते हैं। इसमें ब्राह्मण और श्रमण भी मारे जाते हैं। जो लोग अपने सगी संबंधियों और मित्रों को बहुत प्यार करते हैं तथा दासों और मृतकों के प्रति दयावान होते हैं, वे भी युद्ध में या तो मारे जाते हैं या अपने प्रियजनों को खो देते हैं। इसीलिए मुझे पश्चाताप हो रहा है। अब मैंने dhamm पालन करने एवं दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया है। मैं मानता हूँ कि dhamm के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से कहीं ज़्यादा अच्छा है। मैं यह अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्कीर्ण कर रहा हूँ कि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध ना करें। इसके बदले उन्हें यह सोचना चाहिए कि dhamm को कैसे बढ़ाया जाए। आपके सोचने के लिए सोचें और बताएँ, कलिंग की लड़ाई से युद्ध को लेकर अशोक के विचारों में कैसे परिवर्तन हुआ? कोष्टक में dhamm संस्कृत शब्द धर्म का प्राकृत रूप है। पृष्ठ संख्या बहत्तर। सबसे पहले इस पृष्ठ पर दिए गए चित्र के बारे में वर्णन। इस चित्र में उत्कृष्ट पॉलिश वाले पत्थर की इस मूर्ति को देखा जा सकता है। यह बिहार के रामपुरवा में मिले एक मौर्यकालीन स्तंभ का हिस्सा है। अभी इसे राष्ट्रपति भवन में रखा गया है। यह उस समय की मूर्ति कला का एक नमूना है। आइए अब पाठ में चलें।
अशोक का कलिंग युद्ध। कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। इसे पृष्ठ अड़सठ में मानचित्र संख्या पाँच में देखा जा सकता है। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जनित हिंसा और खून खराबा देखकर उन्हें युद्ध से वितृष्णा हो गई। उन्होंने निर्णय लिया कि वे भविष्य में कभी युद्ध नहीं करेंगे। अशोक का धम्म क्या था? अशोक के धम्म में किसी देवता की पूजा अथवा किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। उन्हें लगता था कि जैसे पिता अपने बच्चों को अच्छे व्यवहार की शिक्षा देते हैं, वैसे ही उनका यह कर्तव्य था कि अपनी प्रजा को निर्देश दें। वे बुद्ध के उपदेशों से भी प्रेरित हुए थे। ऐसी कई समस्याएँ थीं जिनके लिए उनमें संवेदना थी। उनके samrajya में अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग थे और इससे कई बार टकराव पैदा हो जाता था। जानवरों की बलि चढ़ाई जाती थी, दासों और नौकरों के साथ क्रूर व्यवहार किया जाता था। इनके अलावा परिवार में व पड़ोसियों के बीच भी झगड़े होते रहते थे। अशोक ने यह महसूस किया कि इन समस्याओं का निदान उनका कर्तव्य है, इसीलिए उन्होंने धम्म महामात्य नाम के अधिकारियों की नियुक्ति की जो जगह-जगह जाकर धम्म की शिक्षा देते थे। इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवा दिए। अधिकारियों को यह निर्देश दिया गया कि वे राजा के संदेश को उन लोगों को पढ़कर सुनाएँ जो खुद पढ़ नहीं सकते थे। अशोक ने धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस तथा श्रीलंका में भी दूत भेजे। आपके लिए कुछ करने को पृष्ठ संख्या छिहत्तर सतहत्तर पर दिए गए मानचित्र संख्या छह में दिए गए इन क्षेत्रों को पहचानने का प्रयास कीजिए। अब पाठ। उन्होंने सड़कें बनवाई, कुएँ खुदवाए और विश्राम गृह बनवाए। इसके अतिरिक्त उन्होंने मनुष्यों व जानवरों की चिकित्सा की भी व्यवस्था की। पृष्ठ संख्या तिहत्तर। इस पृष्ठ में एक बॉक्स दिया गया है जिसमें अशोक ने अपनी प्रजा को जो संदेश दिया उसका विवरण है। आइए सुनते हैं। अशोक ने अपनी प्रजा को इस प्रकार से संदेश दिया। लोग विभिन्न अवसरों पर अनुष्ठान करते हैं। उदाहरण के लिए जब वे बीमार होते हैं, जब उनके बच्चों का विवाह होता है, बच्चों के जन्म पर और जब यात्रा शुरू करते हैं, तब वे तरह-तरह के अनुष्ठान करते हैं। ये कर्मकांड किसी काम के नहीं। इसके बदले यदि लोग दूसरी रीतियों को माने तो वह ज्यादा फलदायी होगी। ये अन्य प्रकार की रीतियाँ क्या हैं? ये हैं अपने दासों और नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, बड़ों का आदर करना, सभी जीवों पर दया करना, और ब्राह्मणों तथा श्रमणों को दान देना। अपने dhamm की प्रशंसा या दूसरों के dhamm की निंदा करना दोनों ही बातें गलत हैं। हर किसी को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए। यदि कोई अपने धर्म की बड़ाई और दूसरों के धर्म की बुराई करता है तो वह वास्तव में अपने धर्म को ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहा है। इसीलिए हर किसी को दूसरे के धर्म के प्रमुख विश्वासों को समझने की कोशिश करते हुए उसका आदर करना चाहिए। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है, उनके धर्मादेश आज भी हमसे एक ऐसी भाषा में बात करते हैं जिन्हें हम समझ सकते हैं और जिनसे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। ashok ने dhamm के विचारों को दूर-दूर तक फैलाने के लिए उन बातों को बताया जो आपके अनुसार आज भी प्रासंगिक हैं। ashok के संदेश के उन हिस्सों को बताओ जो आज भी प्रासंगिक हैं। इस बॉक्स के नीचे एक और बॉक्स और उस बॉक्स में ब्राह्मी लिपि के बारे में वर्णन है। ब्राह्मी लिपि। आधुनिक भारत की ज़्यादातर लिपियाँ पिछले सैकड़ों वर्षों में ब्राह्मी लिपि से उत्पन्न हुई हैं। यहाँ आप अ अक्षर को अलग-अलग भाषाओं की लिपियों में देख सकते हैं। इस बॉक्स में आरंभिक ब्राह्मी, देवनागरी यानी हिंदी, बांग्ला, मलयालम और तमिल की लिपियाँ हैं। पृष्ठ संख्या चौहत्तर। अन्यत्र। मौर्य samrajya के उभरने से थोड़ा पहले, लगभग 2400 वर्ष पहले, चीन में सम्राटों ने चीन की दीवार का निर्माण शुरू किया। इसे बनाने का उद्देश्य उत्तरी सीमा की पशुपालक लोगों से रक्षा करना था। अगले 2000 वर्षों तक इस दीवार का निर्माण कार्य चलता रहा, क्योंकि samrajya की सीमाएँ बदलती रहीं। यह दीवार लगभग 6400 किलोमीटर लंबी है तथा पत्थर और ईंट से बनी है। इसकी ऊपरी सतह सड़क जैसी चौड़ी है। इस दीवार को बनाने के लिए हजारों लोगों को काम करना पड़ा। हर 100-200 मीटर की दूरी पर इस पर निगरानी के लिए बुर्ज बने हुए हैं। जरा सोचो और बताओ, पड़ोसी देशों के प्रति ashok का रवैया चीनी सम्राटों के रवैये से कैसे भिन्न था? इसी बॉक्स में चीन की दीवार का चित्र दिया गया है। यहाँ और एक बॉक्स दिया गया है जिसमें उपयोगी शब्द दिए गए हैं। ये उपयोगी शब्द वो शब्द हैं जिन शब्दों का प्रयोग इस पाठ में किया गया है। तो ये उपयोगी शब्द हैं samrajya, rajadhani, अधिकारी, sandeshavaahak, praant, dhamm। आगे चलते हैं। कल्पना करो, कल्पना करो कि तुम कलिंग में रहती हो और तुम्हारे माँ-बाप को युद्ध में काफी दुख उठाने पड़े हैं। अभी-अभी ashok के दूत dhamm के नए विचारों को लेकर आए हैं। आप अपने माता-पिता और संदेशवाहकों के बीच बातचीत का वर्णन करो। आओ याद करें।
एक, मौर्य साम्राज्य में विभिन्न काम धंधों में लगे हुए लोगों की सूची बनाओ। दो, रिक्त स्थानों को भरो। क, जहाँ पर सम्राटों का सीधा शासन था, वहाँ अधिकारी खाली स्थान वसूलते थे। ख, राजकुमारों को अक्सर प्रांतों में खाली स्थान के रूप में भेजा जाता था। पृष्ठ संख्या पचहत्तर। ग, मौर्य शासक आवागमन के लिए महत्वपूर्ण खाली स्थान और खाली स्थान पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे। घ, प्रदेशों में रहने वाले लोग मौर्य अधिकारियों को खाली स्थान दिया करते थे। तीन, बताओ कि ये वाक्य सही हैं या गलत। क, उज्जैन उत्तर पश्चिम की तरफ़ आवागमन के मार्ग पर था। सही या गलत? ख, आधुनिक पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के इलाके मौर्य साम्राज्य के अंदर थे। सही या गलत? ग, चंद्रगुप्त के विचार अर्थशास्त्र में लिखे गए हैं। सही या गलत? घ, कलिंग बंगाल का प्राचीन नाम था। सही या गलत? अंगा, अशोक के ज़्यादातर अभिलेख ब्राह्मी लिपि में हैं। सही या गलत? आओ चर्चा करें। चार, उन समस्याओं की सूची बनाओ जिनका समाधान अशोक धम्म द्वारा करना चाहता था। पाँच, धम्म के प्रचार के लिए अशोक ने किन साधनों का प्रयोग किया? छह, तुम्हारे अनुसार दासों और नौकरों के साथ बुरा व्यवहार क्यों किया जाता होगा? क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि सम्राट के आदेशों से उनकी स्थिति में सुधार हुआ होगा? अपने जवाब के लिए कारण बताओ। आओ करके देखें। सात, रोशन को यह बताते हुए कि हमारे रुपयों पर शेर क्यों दिखाए गए हैं, एक पैराग्राफ लिखो। कम से कम एक और चीज़ का नाम लो जिस पर इन्हीं शेरों के चित्र बने हैं। आठ, अगर तुम्हारे पास अपना शिलालेख जारी करने की शक्ति होती तो तुम कौन सी चार राजाज्ञाएँ देते? इसी पृष्ठ पर एक और बॉक्स जिसमें कुछ महत्वपूर्ण तिथियाँ दी गई हैं। मौर्य साम्राज्य की शुरुआत 2300 साल पहले। पृष्ठ संख्या छिहत्तर। पृष्ठ संख्या छिहत्तर में मानचित्र संख्या छह है, जिसमें रेशम मार्ग सहित महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्ग दिखाए गए हैं। इसमें अलग-अलग रंगों द्वारा अलग-अलग मार्ग दिखाए गए हैं। पहला मार्ग, इस मानचित्र में मरून रंग के मार्गों को यदि आप देखेंगे तो ये मार्ग चीनी शासकों के नियंत्रण में थे। हरे रंग में जो मार्ग दिखाए गए हैं, ये मार्ग कुषाणों के नियंत्रण में थे। अध्याय नौ में इसका वर्णन मिलेगा। हल्के हरे रंग से जो मार्ग दिखाए गए हैं, ये महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग थे।
लाल रंग से दिखाए गए मार्ग वो मार्ग हैं जो ईरान या फारस के शासकों के नियंत्रण में थे। और अंतिम रंग हल्का बैंगनी रंग है, जिसके द्वारा जिन मार्गों को दिखाया गया है उन मार्गों पर रोमन शासकों का नियंत्रण था। पृष्ठ संख्या सतहत्तर। पृष्ठ संख्या सतहत्तर में और एक मानचित्र दिया गया है, जिसमें चीनी, भारतीय, ईरानी, अरबी, यूनानी तथा रोमन व्यापारियों के आदान प्रदान का नक्शा दिखाया गया है। दक्षिण भारत के पत्तन काली मिर्च तथा अन्य मसालों के निर्यात की दृष्टि से महत्वपूर्ण थे। उन पत्तनों को आप इस नक्शे में देख सकते हैं। मानचित्र में पोडुका यानी दक्षिण भारत ढूंढो। अरिकामेडु का यह रोमन नाम था। इसका वर्णन अध्याय आठ में हमें मिलता है। यह मानचित्र the Times Atlas of World History, जिसका संपादन जोफ्रे बराक्लो ने किया है, उसके सौजन्य से लिया गया है। हैमंड इंक, न्यू जर्सी, 1986, पृष्ठ संख्या 70 और 71 में यह पाया जाता है। पृष्ठ संख्या 78। आगे की बात। इस बॉक्स में सबसे पहले दिए गए चित्रों का वर्णन। सबसे पहला चित्र हिंद यवन काल के सिक्के का है। दूसरा चित्र उस सिक्के का है जो कुषाण काल में प्रचलित था। तीसरा चित्र शक काल के सिक्के का है और चौथा चित्र सातवाहन काल के सिक्के का है। आइए अब इसके वृतांत में चलें। आगे की बात। लगभग 2200 वर्ष पहले मौर्य samrajya का पतन हो गया। इनके स्थान पर साथ ही कुछ अन्य जगहों पर भी कई नए राज्यों का उदय हुआ। पश्चिमोत्तर में तथा उत्तर भारत के कुछ भागों में करीब 100 सालों तक हिंद यवन राजाओं का शासन रहा। इसके बाद पश्चिमोत्तर, उत्तर तथा पश्चिमी भारत पर शक नामक मध्य एशियाई लोगों का शासन स्थापित हुआ। इनमें से कुछ राज्य लगभग 500 वर्षों तक टिके रहे, जब तक कि शक शासकों को गुप्त शासकों से पराजय नहीं मिल गई। इसका वृतांत हमें अध्याय 10 में मिलेगा। शकों के बाद कुषाणों लगभग 2000 वर्ष पहले का शासन स्थापित हुआ। अध्याय 9 में तुम कुषाणों के बारे में और अधिक जानोगे। उत्तर तथा मध्य भारत के कुछ इलाकों में मौर्य सेनानायक पुष्यमित्र शुंग ने एक राज्य की स्थापना की। शुंगों के बाद कण्व और कुछ और वंशों का शासन तब तक चला जब तक लगभग 1700 वर्ष पूर्व गुप्त samrajya की स्थापना हुई। हमने सुना कि पश्चिमी भारत के कुछ हिस्सों पर शकों का शासन था। यहाँ पश्चिमी भारत तथा मध्य भारत पर शासन कर रहे सातवाहन शासकों के साथ इनके कई युद्ध हुए। लगभग 2100 साल पहले स्थापित सातवाहन राज्य लगभग 400 वर्षों तक टिका रहा। लगभग 1700 वर्ष पहले मध्य तथा पश्चिमी भारत में वाकाटक वंश का शासन स्थापित हुआ। दक्षिण भारत में 2200 से 1800 साल पूर्व के बीच चोलों, चेरों तथा पांड्यों ने शासन किया।
लगभग 1500 साल पहले पल्लवों और चालुक्यों के दो बड़े राज्यों की स्थापना हुई। इसके अलावा और भी कई राज्य और राजा थे। इनके बारे में हमें उनके सिक्कों, पांडुलिपियों तथा पुस्तकों से पता चलता है। इन सब के साथ-साथ अनेक ऐसे परिवर्तन भी हो रहे थे जिनमें सामान्य स्त्री पुरुषों का महत्वपूर्ण योगदान था। इनमें कृषि का प्रसार, नए शहरों का विकास, उद्योग तथा व्यापार में प्रगति थी। व्यापारियों ने एक तरफ जहाँ उपमहाद्वीप के अंदर तथा बाहर जमीन के रास्तों की खोज की, वहीं पश्चिम एशिया, पूर्वी अफ्रीका तथा दक्षिण पूर्वी एशिया, जो मानचित्र छह में देखा जा सकता है, के समुद्री रास्ते भी खुले। मंदिरों, स्तूपों तथा अन्य इमारतों का निर्माण हुआ। किताबें लिखी गईं, साथ ही वैज्ञानिक खोजें भी हुईं। ये सारी बातें साथ-साथ हो रही थीं। इस पुस्तक के बाकी हिस्सों को पढ़ते समय तुम इन बातों को ध्यान में रखना। अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की इतिहास की पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत का सातवां अध्याय। शीर्षक था Ashok Ek Anokha Samrath जिसने युद्ध का त्याग किया। निर्माण सहयोग शानू मुक्सीम, वाचन स्वर और निर्माण अजीत होरो तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.